नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका daily one topic by AK YouTube channel पर। राजनीति विज्ञान का जो वन लाइनर सीरीज हमने चला रखी है उसमें ये 25वां वीडियो नोट है। इसमें हम बात करेंगे पॉइंट नंबर या क्वेश्चन नंबर 468 से 467 तक हमने 24 में बात कर चुके। इन सभी की एक प्लेलिस्ट मैंने बना दी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। परीक्षा से पहले, किसी भी परीक्षा से पहले राजनीति विज्ञान की यदि आप DSSSB की परीक्षा दे रहे हैं तो उससे पहले इन वीडियो नोट्स को जरूर देखें, क्योंकि इनमें से बहुत सारे प्रश्न या इनसे संबंधित बहुत सारे प्रश्न आपको परीक्षा में देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो नोट। 468 देखिए, त्रिशंकु संसद क्या होती है दोस्तों। आम चुनाव हो यदि कहीं पर तो वहां पर राजनीतिक दल को यदि स्पष्ट बहुमत ना मिले, ठीक है, तो इस प्रकार की संसद की स्थिति बन जाती है जहां पर गठबंधन की सरकार की स्थिति बन जाती है। बहुत सारे, अ, बहुत सारी जो पार्टियां होती हैं वो अपने अपने गठबंधन में आ जाती हैं एक पार्टी के नीचे, तो वहां दल बदल जैसी प्रवृत्ति को क्या मिलता है, ये कुप्रवृत्ति होती है, इसको बढ़ावा मिलता है, दल बदल वहां पर होता है बहुत ज्यादा त्रिशंकु संसद में। नेक्स्ट देखिए 69, अनुच्छेद 1 क्या है। इस अनुच्छेद में यह घोषणा होती है दोस्तों कि भारत राज्यों का क्या है, संघ है। भारत क्या है, राज्यों का संघ। नेक्स्ट देखिए 70, पंचायती राज की शुरुआत कहाँ से हुई, उसका उद्घाटन कहाँ से हुआ, तो 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ, 1959 में राजस्थान के नागौर से इसकी शुरुआत हुई, इसका उद्घाटन हुआ और ये उद्घाटन जवाहरलाल नेहरू द्वारा किया गया, ठीक है, जे एल एन जवाहरलाल नेहरू द्वारा। 71 देखिए, नगर निगम की स्थापना सबसे पहले कहाँ पे हुई थी दोस्तों, तो ये हुई थी मद्रास में सोलह सौ सतासी के अंदर, 1687 में। 72 फाइकस बेंथालेंसिस क्या है, ओके, भारत का राष्ट्रीय वृक्ष का वैज्ञानिक नाम है फाइकस बेंथालेंसिस, जिसे हम हिंदी में बरगद के पेड़ के नाम से जानते हैं। तो भारत का जो राष्ट्रीय वृक्ष है वो कौन सा है दोस्तों, बरगद। 73 राज्य का सर्वोच्च कानून अधिकारी कौन होता है। राज्य का सर्वोच्च कानून अधिकारी की बात करें तो वो होता है महाधिवक्ता। इसका संविधान में किस अनुच्छेद में उल्लेख है, तो ये है अनुच्छेद एक सौ पैंसठ, वन सिक्स फाइव में। यहां तक दोस्तों क्लियर हुआ। चलिए नेक्स्ट देखिए 74, मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक तत्वों में क्या अंतर है। देखिए मौलिक अधिकार है जो कहां से लिए गए हैं, अमेरिका से, यूएसए से। वहीं नीति निर्देशक तत्व कहां के संविधान से ग्रहण किए गए हैं, आयरलैंड के संविधान से। क्लियर है, इनके बारे में तो बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है, तो ये चीज तो ध्यान में रखिएगा आप। वहीं मौलिक अधिकार का वर्णन हमारे संविधान के भाग कौन से, 3 में है। नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन हमारे संविधान के भाग 4 में है। मौलिक अधिकार न्याय योग्य हैं, नीति निर्देशक तत्व न्याय योग्य नहीं है।
मौलिक अधिकार व्यक्ति के अधिकार हेतु होते हैं, बल्कि नीति निर्देशक तत्व समाज की भलाई के लिए होते हैं। मौलिक अधिकार को कानूनी मान्यता प्राप्त है, नीति निर्देशक तत्व को राजनीतिक मान्यता प्राप्त है। मौलिक अधिकार नागरिक को स्वतः ही प्राप्त हो जाते हैं, बल्कि नीति निर्देशक तत्व राज्य द्वारा लागू करने के बाद नागरिकों को प्राप्त होते हैं। तो ये मौलिक अधिकार भी समझ लिए, नीति निर्देशक तत्व भी समझ लिए, इनमें हमने अंतर भी समझ लिया। 75 देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान का अधिकार पत्र या मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? तो ये है भाग तीन को, यानी मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान का अधिकार पत्र या मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। नेक्स्ट देखिए 76, भारतीय संविधान की राजभाषा वर्णित है कौन से अनुच्छेद में? अनुच्छेद 343 से 351 तक, 343 से 351 तक। 77, क्या प्रस्तावना को न्यायालय में प्रवर्तित कर सकते हैं? नहीं, न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। किसको? प्रस्तावना को। यहाँ पे मैंने एक आपके लिए मिलान प्रश्न दिया है। यहाँ पर देखिए, ए की तरफ मैंने मंत्रियों के नाम लिखे हैं, बी विभागों के नाम लिखे हैं, ठीक है। जो अंतरिम सरकार बनी थी ना, अंतरिम सरकार का गठन हुआ था कैबिनेट मिशन की योजना पर आधार पर, उसके कुछ ये मंत्रियों के नाम है, तो आपको इनको मिलान करना है। एक तरफ देखिए पटेल है, बलदेव सिंह है, जगजीवन राम है, आसफ अली है। दूसरी तरफ रक्षा मंत्रालय, गृह सूचना प्रसारण मंत्रालय, रेलवे मंत्रालय और श्रम मंत्रालय। तो चलिए इनका अब हम मिलान करते हैं। तो देखिए एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि भाई रक्षा कौन करेगा जिसमें बल होगा, तो बलदेव सिंह कौन से रक्षा मंत्री थे। गृह सूचना और प्रसारण मंत्री की बात करें तो कौन है? पटेल हैं। दो का यहाँ पे क्लियर हुआ। नेक्स्ट देखिए जगजीवन राम, ठीक है, जीवन में सबसे ज्यादा श्रम करते हैं कौन? जगजीवन राम। और आसफ अली ने क्या चलवा दी? रेलवे, ठीक है। तो रेलवे मंत्री आसिफ अली थे, श्रम मंत्री जगजीवन राम थे, रक्षा मंत्री बलदेव सिंह थे, गृह सूचना प्रसारण मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। तो ये चीज यहाँ पे क्लियर हुई। चलो नेक्स्ट देखिए 79, दबावकारी गुट को गुमनाम साम्राज्य की संज्ञा किसने दी है दोस्तों? एस ई फाइनर ने दबावकारी गुट को गुमनाम साम्राज्य की संज्ञा दी है। द गवर्नमेंटल प्रोसेस किताब किसकी है? डी बी ट्रूमैन की किताब है द गवर्नमेंटल प्रोसेस. फैक्ट है ये क्वेश्चन, ऐसे कैसे ध्यान रखना है आपको। द्विदलीय व्यवस्था वाले देशों के नाम बताइए, तो भाई अमेरिका और ब्रिटेन, वहां पर दो ही दल, दो ही दल रहते हैं, ठीक है, बहुदलीय नहीं है यहाँ पर, द्विदलीय है। 82 देखिए, अब राजनीतिक दलों के बिना लोकतंत्र नहीं चल सकता, तो दल व्यवस्था विद्यमान है। ये मैकाइवर की परिभाषा है दल व्यवस्था को लेकर।
83 राजनीति एक संस्था है। राजनीति को एक संस्था किसने बताया? एंथनी डाउन्स ने। एंथनी डाउन्स कहते हैं कि राजनीति क्या है? एक संस्था है। 84 देखिए, प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण कौन सा देश है जी? स्विट्जरलैंड। प्रत्यक्ष लोकतंत्र है वहां पर आज भी विद्यमान है। नेक्स्ट देखिए 85 लोकतंत्र को लोकप्रिय सरकार किसने कहा दोस्तों? सर हेनरी मैन ने लोकतंत्र को लोकप्रिय सरकार कहकर पुकारा। ये चीज बिल्कुल फैक्ट क्वेश्चन है, इनको ध्यान में रखना है कि लोकप्रिय सरकार लोकतंत्र को कौन कहते हैं? सर हेनरी मैन। ठीक है, तो दोस्तों ये कुछ हमने आपके लिए प्रश्न तैयार किए थे। 85 तक आ गए हम, चार सौ पचासी तक, 500 भी हो जाएंगे, 500 से क्रॉस भी हो जाएंगे, लेकिन मोस्ट क्वेश्चंस मैं आपके लिए लाने की कोशिश कर रहा हूँ। आपके लिए जो टेस्ट पेपर चला रखा है मैंने, उसको भी देखें, इसको भी देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जितना उपयोगी हो सके उपयोगी आपके लिए मैंने बनाने के लिए कोशिश की है। आशा भी यही करते हैं कि ये आपके लिए पूर्णतः उपयोगी सिद्ध हो। ठीक है, तो वीडियो नोट देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। शेयर करना और लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। आपके लिए हम प्रयासरत हैं।